एक गाउं में दो भाई अपने अपने परिवार के साथ रहते थी एक भाई अमीर था तो दूसरा गरीब दिवाली आई सारे गाउं में खुशियां मनाई जा रहे ही थी परन्तु छोटे भाई के पास तो खाने लाइक भी कुछ नहीं था वे बड़े भाई के पास मदद मांगने गया बड़े भाई ने दुद्कार कर बैरंग वापिस फेज दिया बिचारा उदास लौट रहा था कि रास्ते में एक बुढ़ा दिखाई दिया बुढ़े के पास लकडियों का एक बड़ा सा गठर था बुढ़े ने उससे पूछा क्या बात है बेटे बहुत उलासो दिवाली पर तो खुश होना चाहिए काहे कि दिवाली ताओ मेरे भाई ने भी मेरी मदद नहीं की मेरा परवार भूखो मर रहा है और मैं कुछ नहीं कर पा रहा यदि तुम मेरी मदद करो इन लकडियों के गठर को मेरे खर पहुचा दो तो मैं तुम्हें जो दूँगा उससे तुम अमीर हो जाओगे चोटा बुढ़े के पीछे चलता हुआ लकडियों के गठर को उसके घर छोड़ाया बुढ़े ने चोटे को एक माल पुआ दिया और बोला जंगल में जाना एक जगए अजीब तरह के तीन पेर तुमें दिखेंगे जिसके पास एक चटान होगी ध्यान से देखोगे तो चटान के कोने में तुमें गुफा का एक मूँ दिखेगा गुफा में चले जाना वहाँ तीन बोने रहते हैं माल पुआ उन्हें बहुत पसंद है वैसे किसी भी कीवद पर छोड़ेंगे नहीं चोटा भाई गुफा में जा पहुँचा उसके हाथ में माल पुआ देखकर एक बौना बोला ये मुझे देदो मैं तुमें इसके बतले में जो कहोगे देदुआ चोटा बोला मुझे बस अपनी पत्थर की चक्की देदो चक्की लेकर छोटा जैसे ही चलने लगा बौना बोला इसे मैमूली चक्की ना समझना इसे घुमाने पर तुम जो मांगोगे इसमें से निकलता रहेगा इच्छा पूरी होने पर इस पर लाज रंगा कपड़ा डाल देना समान मनना बन हो जाएगा चक्की लेकर छोटा भाई घर पहुँचा पत्नी और बच्चे भूखे थे उसने कहा यहाँ पर एक कपड़ा बिशाओ कपड़ा बिशाकर चक्की उसके उपर एक किनारे रखकर छोटे ने चक्की चलाई और बोला चक्की चक्की चावल निकाल बस चावलों का धेर लगना शुरू हो गया लाल कप्रे से चक्की को ढग कर छोटे ने फिर कप्रा हटाया और दुबारा चक्की चला कर बोना चक्की चक्की दाल निकाल धेरों दाल निकलती रही थोड़ी देर बार चोटे ने चक्की को ढख दिया दाल चावल बनाकर सबने अपना पेट भरा रात सबने चैन की नींद ली बचे हुई धेरों चावल और दाल को लाटकर चोटा अगले दिन बाजार में बेच आया वाकस आकर उसने फिर वही क्रम अपनाया और इस बार धेरों गेहूं चावल बिन बिन डाले चक्की की मदद से मिकाली और बेच कर धेरों पैसे कमा आया दिनों में ही वे अपने भाई से भी ज्यादा अमीर हो गया चक्की की मदद से कभी घी कभी तेल कभी नमक कभी मसाले कभी बदाम कपास जो चाहे उसे प्राप्त होता रहता था बड़ा भाई उसकी खुशाले से जलने लगा उसने सोचा चंद दिनों पहले तो ये भूखों मर रहा था अब इसकी हाथ क्या लगा जो ये मुझसे बिज़ादा धनी हो गया है एक रात चुप चाप वो चोटी की घर में चुप गया सारा भेज उसके आगे खुल गया अगले दिन जब चोटा बाजा समान बेचने गया था तो बड़ा भाई चोटी की घर पहुँचा और उसकी घर से चक्की चुरा कर ले आया और अपने परिवार को लेकर दूर कहीं टापू में जाकर बसने के इरादे से घर से चल पड़ा समुद्र की नारे पहुँचकर उसने एक नाव खरी दी सभी उसमें बैठ गए और नाव में बैठ कर टापू की और चल दिये उसकी पत्नी हैरान थी कि एक बेकार सी चक्की लेकर उसका पती सारा घर बाहर छोड़ कर हम सुब को लेकर कहां जा रहा है बड़े भाई ने पत्नी की जिग्यासा शांत करने के लिए चक्की को घुमाया और बोला चक्की चक्की नमक निकाल बस फिर क्या था नमक का धेर नाव में लगना शुरू हो गया और नाव डूबने लगी बड़े भाई को चक्की बंद करने का उपाय तो पता नहीं था उन सब की जल समाधी बन गई सभी चक्की समेथ समुद्र में डूब गई कहते हैं कि चक्की अब भी घूम रही है तबी तो समुद्र का पानी खारा है शीक्षा लालच बुरी बला है